नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study iq में। आज हम लोग एक बहुत ही इंटरेस्टिंग डिस्कशन करने वाले हैं। इनफैक्ट ये ऐसा डिस्कशन है, आई एम क्वाइट श्योर कि majority of our viewers will connect with this, क्योंकि हम लोग बात करने वाले हैं आज प्रॉपर्टी डीलिंग के बारे में, हम लोग बात करने वाले हैं Land Titling के बारे में। आज हम लोग इस डिस्कशन में देखेंगे एक NITI Aayog का नया मॉडल लॉ, जहां पे NITI Aayog ने प्रपोज किया है conclusive Land Titling. तो हम लोग देखेंगे कि Conclusive Land Titling क्या होती है, इंडिया में किस तरह से प्रॉपर्टी टाइटलिंग होती है, क्या हमारे पास कंक्लूसिव टाइटलिंग है या कोई और मेथड की टाइटलिंग है, मतलब किस तरह से प्रॉपर्टी हैंड्स एक्सचेंज करती है और क्या उसके रीजंस है और क्यों NITI Aayog ने इस चीज को लाने के बारे में बताया है, क्या इसके फायदे होंगे और क्या प्रॉब्लम्स हो सकती है आगे चल के। तो it is a very very important topic in general also and from exam perspective also. तो ध्यान से सुनिएगा, बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन मिलेगी यहाँ पे। Let us begin. But उससे पहले मैं हूं आपका दोस्त राहुल साईगांवकर। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हो, you can follow me on the ID Rahul Sai triple two. अगर आपको कोई डाउट है, कोई सवाल है, आप मुझे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे। I do reply on weekends. इसके अलावा study iq आपके लिए लाया है smart course for UPSC Civil Services Examination, which is for IAS and IPS entry. We have EMI facility available for you. For more information, please download our app from Google Play Store, or you can also visit our website studyiq.com anytime. And don't forget to subscribe to our channel StudyIQ. Right, चलिए पहले मैं खबर के बारे में बताता हूं कि क्यों हम लोग ये डिस्कशन कर रहे हैं। हमारी जो केंद्र सरकार है, केंद्र सरकार चाहती है कि हम रिफॉर्म लाए इंडिया के लैंड मार्केट में, कुछ फंडामेंटल चेंजेस की बातें कर रहे हैं। तो इसीलिए इंडिया ने जो NITI Aayog बनाई है उनको ये जिम्मा सौंप रखा है कि किस तरह हम लोग land reforms ला सकते हैं, लैंड मार्केट को बढ़ावा दे सकते हैं। तो इसीलिए जून 2020 में NITI Aayog ने एक नई डेवलपमेंट की थी। उन्होंने इनिशिएट किए थे कुछ लैंड रिफॉर्म के आइडियाज। जून 2020 में उन्होंने एक model bill on conclusive land titling भेजा राज्यों को और यूनियन टेरिटरीज को कि वो अपनी इनपुट्स दे कि क्या वो सोचते हैं इस चीज के बारे में। अब सवाल ये उठता है कि केंद्र सरकार ने एक मॉडल बिल क्यों भेजा, क्योंकि बहुत ही सिंपल चीज है, जब हम लोग लैंड की बात करते हैं, लैंड स्टेट के सब्जेक्ट है, राइट, तो इसीलिए इट्स अ मॉडल लॉ ताकि वो स्टेट्स को नज करे, स्टेट्स को प्रमोट करे कि इस तरह का कुछ सेटअप लिया है ताकि Land Titling इंडिया में ईजी हो जाए। लेकिन जून 2020 के बाद भी अभी हम लोग हैं मार्च 2021 में, अब तक बहुत ही कम स्टेट्स ने इस पर्टिकुलर चीज के ऊपर कोई फीडबैक दी है, बहुत से स्टेट्स ने कोई फीडबैक नहीं दिया, कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाया इस पे। तो इसीलिए हाल ही में सरकार ने उन्हें वार्न किया है कि अगर आप इनपुट नहीं प्रोवाइड करेंगे, आप अपनी प्रतिक्रिया नहीं बताएंगे, तो we presume that you accept these changes whatever we have suggested. So it's a very very strange thing कि एक तरफ सरकार की आलोचना हो रही है कि फार्म बिल्स के ऊपर उन्होंने डिस्कशन नहीं किया, दूसरी जगह पे जहां पे इनपुट पूछा है वहां पे कोई डिस्कशन हो नहीं रहा है। क्वाइट स्ट्रेंज। लेकिन चलिए नॉनदलेस हम लोग बात करते हैं इस model bill on conclusive land titling के लिए।
इस बिल के बारे में बात करने से पहले मैं बात करना चाहूंगा इंडिया में क्या प्रपोजल चल रहा है। देखिए, इंडिया में अगर मैं Land Titling की करंट सिस्टम की बात करूं, वो है प्रिजम्पटिव लैंड टाइटल ओनरशिप। इसके बारे में थोड़ी देर में बात करते हैं। इसको चेंज करने की बातें कर रहे हैं। NITI Aayog अभी चाहते हैं कि वो एक कंक्लूसिव लैंड टाइटल हो जिसको सरकार बैक करेगी, यानी कि सरकार गारंटी देगी लैंड टाइटल की। सिंपल सा एग्जांपल है, चलिए समझते हैं ये प्रिजम्पटिव Land Titling क्या है और हम लोग किस दिशा में जाने की बातें कर रहे हैं। देखिए, आपने एक्सपीरियंस किया होगा, अगर आपको कोई जमीन खरीदनी है इंडिया में तो आप क्या करोगे? आप देखोगे उसकी सेल डीड किसके नाम पे है अभी जमीन, आप उसका सर्वे मैप वगैरह सब कुछ देखोगे और इवेंचुअली उसकी एनकम्ब्रेंस सर्टिफिकेट एटसेट्रा जो भी ड्यूज है वो सब चेक करोगे और उस चीज पे हमारा जब भी आप खरीदोगे तो आप पैसा देकर आप सेल डीड अपने नाम पे करोगे। इट इज प्रेज्यूम्ड, पता नहीं है कि कौन ओरिजिनल ओनर था, कौन रहा है, हमें नहीं पता है, but what we do is पिछले 20 सालों का, 30 सालों का हम लोग डेटा देखेंगे कि उस जमीन ने कितने कितने हाथ बदले, बेसिकली कितने उसके ओनर्स रहे, आज उसका ओनर कौन है, हम उससे वो खरीदते हैं। तो we presume that we are the land owners, but we are actually not the real owners of that. मतलब देखिए, इंडिया में क्या प्रॉब्लम है प्रिजम्पटिव Land Titling की। जैसे कि मैंने आपको कहा कि अगर आप लैंड खरीदने जाओगे तो काफी टेक्निकल चीजें होंगी, आप चेक करोगे एनकम्ब्रेंस सर्टिफिकेट। एनकम्ब्रेंस सर्टिफिकेट क्या होता है? इस एनकम्ब्रेंस सर्टिफिकेट में आपको 20-30 सालों का डेटा मिलेगा जहां पे आप देखोगे कि ये जमीन कैसे कैसे ट्रांसफर हुई है, क्या इसके ऊपर कोई ड्यूस है, क्या टैक्सेस भरने हैं एटसेट्रा एटसेट्रा, कोई वाद विवाद हुआ इस जमीन पे, ये सब आपको मिलेगा एनकम्ब्रेंस सर्टिफिकेट से। और ये ईसी आपको कहां से मिलेगा? ये आपको मिलेगा डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार और सब रजिस्ट्रार के ऑफिस से। तो मैंने ईसी ले लिया और फिर मैंने इसका सेल डीड भी निकलवाया क्योंकि ये ओपन डॉक्यूमेंट है, तो I take out the sale deed, the recent sale deed, यानी कि एक्स पर्सन के नाम पे है, मैं उस एक्स पर्सन से खरीदूंगा। अब ये दो, दो डॉक्यूमेंट मैंने देख लिए और मैंने देखा कि भैया लैंड का कोई झंझट नहीं है, चक्कर नहीं है, तो मैं खरीद सकता हूं। इसके अलावा और भी बहुत सी चीजें देखनी पड़ती है इंडिया में। For instance record of rights देखनी है कि ओरिजिनली किसके नाम पे थी, या फिर म्यूटेशन रजिस्टर भी देखना पड़ेगा, क्योंकि एक एग्जाम्पल आपको बता दूं, समझ लीजिए फादर के नाम पे जमीन है, यानी कि बाप के नाम पे जमीन है और उनके बेटे ने बेच दी, मुझे बेच दी। अब ये मैंने देखा नहीं कि म्यूटेशन हुआ है नहीं है कि नहीं, मतलब यानी कि बाप के नाम से बेटे के नाम पे हुआ है नहीं, म्यूटेट, इट हैज नॉट म्यूटेटेड। तो अगर बेटे ने बेच दी फिर then father can claim, challenge that particular sale, फिर झंझट में फंस जाएंगे, लिटिगेशन में फंस जाएंगे। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो लैंड का लोकेशन कहां पे, लोकेशन कैसे पता चलेगा? लोकेशन पता चलेगा आपको city survey map, village map से, जो आपको मिलेगी सर्वे और सेटलमेंट डिपार्टमेंट में। यानी कि अगर मुझे एक जमीन खरीदनी है तो पहले तो मुझे तीन डिपार्टमेंट्स में जाना पड़ेगा।
म्यूटेशन सर्टिफिकेट या म्यूटेशन रजिस्टर देखना पड़ेगा, रिकॉर्ड ऑफ राइट रजिस्टर देखना पड़ेगा, एनकम्ब्रेंस सर्टिफिकेट चेक करना पड़ेगा, सेल डीड चेक करना पड़ेगा, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो काफी झंझट वाला काम है और काफी लीगल काम भी है। तब इस चीज में आपका, मैं अपना खुद का एक्सपीरियंस बताता हूं कि अगर कोई जमीन खरीदनी है तो इन सब डॉक्यूमेंट्स को लेके इवन दो आप खुद भी चेक करोगे तब भी आप श्योर नहीं रहोगे, क्योंकि आप काफी बड़ा इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, तो आप चले जाओगे एक वकील के पास, right, just to show these documents and to get a clarification कि भैया सब कुछ ठीक है, झंझट नहीं है, राइट। उसके बाद में सेल डीड हो जाएगा। लेकिन अगर कहीं पे कोई प्रॉब्लम निकली, it is always up for challenge. Encumbrance certificate समझ लीजिए 20 साल 30 साल पहले कोई प्रॉब्लम निकली तो चैलेंज हो सकता है। इसके अलावा काफी ज्यादा आपको डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, दोनों पार्टीज की सिग्नेचर लगेंगी, चालान, डीडी, प्रॉपर्टी कार्ड लगेगा आपको, जो आपकी प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी, अगर कोई डेवलपर है तो पावर ऑफ अटॉर्नी एटसेट्रा लेके जाना पड़ेगा, राइट। मैं अपना खुद का उदाहरण देता हूं, कर्नाटका में there is Kaveri online platform, right, सब कुछ ऑनलाइन हो चुका है। हाल ही में मैं एक लैंड ट्रांसफर के लिए गया था, वहां पे I was a witness, right. वहां पे मैंने पूछा जो कावेरी ऑनलाइन सिस्टम में there was an operator and I asked the operator कि ये कावेरी ऑनलाइन हो चुका है तो अभी तक बहुत कुछ स्ट्रीमलाइन हो गया होगा, तो प्रॉब्लम हट गई होगी। तो ऑपरेटर ने कहा कि सर ओटीपी बड़ी देर से आता है, तो प्रॉब्लम्स ऑनलाइन सिस्टम में भी चल रही है, right. But nonetheless on a lighter note, मेरा पूरा इस डिस्कशन का तात्पर्य क्या निकलता है, इस एग्जाम्पल का तात्पर्य क्या निकलता है कि इंडिया में लैंड के साथ बहुत ज्यादा झंझट है, राइट। अब सवाल ये उठता है कि सर ये प्रिजम्पटिव Land Titling हम लोग इस्तेमाल ही क्यों कर रहे हैं, कि इंडिया में इतनी ज्यादा झंझट चल रही है तो why are we still using this presumptive land titling, ये आई कहां से? अब इसकी हिस्ट्री अगर आपको देखनी है तो आपको देखना पड़ेगा ब्रिटिश टाइम्स को। देखिए ब्रिटिश ने क्या किया, ब्रिटिश ने इंडिया में लाई जमींदारी सिस्टम, करेक्ट। अब ये जमींदारी से जो सिस्टम चलती आ रही है वो कुछ नहीं, ये प्रिजम्पटिव Land Titling सिस्टम ही है। यानी कि ब्रिटिश ने जमीन दे दी जमींदार को, अब ये जमींदार दे देगा आगे वाले टेनेंट को, लेकिन अगर टेनेंट लैंड रेवेन्यू नहीं दे पाया, यानी कि रेंट नहीं भर पाया, तो उस लैंड को ट्रांसफर कर देंगे एक टेनेंट से tenant two, tenant two to tenant three. तो ये वही सिस्टम चलता आ रहा है इंडिपेंडेंस के बाद भी। यानी कि सिंपल सा एक्सप्लेनेशन इसके लिए ये है कि हमारे स्वतंत्रता के बाद जमींदारी तो जा चुकी है, लेकिन जमींदारी से जुड़ी हुई जो Land Titling सिस्टम है, लैंड ओनरशिप सिस्टम है, वो अभी भी चल रही है, आज भी वही बरकरार है। इसीलिए इतना कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम है, which is nothing but a colonial hangover. अब इस चीज के लिए NITI Aayog ने एक मुहिम छेड़ दी। NITI Aayog ने, मैंने जैसे बताया आपको, जून 2020 में उन्होंने model conclusive land titling bill भेजा राज्यों को इनपुट के लिए। तो this is still in development, but still मैं आपको बताता हूं कि NITI Aayog ने क्या प्रपोज किया है। ये जो प्रिजम्पटिव Land Titling है, जहां पे बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीजें यहाँ पे, उसको रिप्लेस करा के उन्होंने प्रपोज किया है एक पर्टिकुलर Land Titling बिल, जिसमें उन्होंने कहा है कि हर एक राज्य अपने राज्य में लैंड अथॉरिटी सेटअप करेगा और ये जो लैंड अथॉरिटी रहेगी ये नोडल एजेंसी रहेगी। ये लैंड अथॉरिटी एक टाइटल रजिस्ट्रेशन ऑफिसर को अपॉइंट करिए। अब ये टीआरओ जो रहेगा, इस टीआरओ का काम रहेगा कि वो प्रिपेयर करे और पब्लिश करे एक ड्राफ्ट लिस्ट लैंड टाइटल्स की। यानी कि समझ लीजिए अगर बैंगलोर की बात चल रही है तो बैंगलोर में टीआरओ जो रहेगा, बैंगलोर में जितनी भी जमीन है जिनके भी नाम पे है, तो वो एक ड्राफ्ट तैयार करेंगे और पब्लिक में डालेंगे एग्जिस्टिंग रिकॉर्ड्स के बेसिस पर। अब वहां पे एक टाइम पीरियड अलॉट करने की बात की गई है इस पर्टिकुलर बिल में, जहां पे अगर कोई क्लेम आ गया इस पर्टिकुलर इनिशियल ड्राफ्ट पे जो टीआरओ ने प्रिपेयर की है, समझ लीजिए एक लैंड एक्स व्यक्ति के नाम पे है और वाई कह रहा है कि ये मेरी है, तो उस पे जो क्लेम आएगा वो रेफर किया जाएगा लैंड डिस्प्यूट रेजोल्यूशन ऑफिसर को, जो इवेंचुअली मैटर को रिजॉल्व करेंगे और एक फाइनल डिसीजन लेंगे और रिकॉर्ड ऑफ टाइटल पब्लिश कर देंगे, यानी कि एक्स के नाम पे है करके बता देंगे। तीन साल का विंडो रहेगा, अगर कोई लिटिगेशन करनी है, लिटिगेशन चलनी है तो तीन साल के विंडो में आप चैलेंज कर सकते हो। आज नहीं कर पाए, पहले टाइम पीरियड में नहीं कर पाए, तो आप तीन साल की अवधि में कभी भी कर सकते हो। टीआरओ और एलडीआरओ का जो डिसीजन रहेगा उसको आप चैलेंज करोगे Land Titling अपीलेट ट्राइब्यूनल्स जो सेटअप करेंगे हर एक राज्य। इवेंचुअली इस तीन साल के पीरियड के बाद कंक्लूसिव प्रूफ ऑफ ओनरशिप आपको सरकार दे देगी, यानी कि सरकार अभी गारंटर है यहां पे। इस चीज के बाद, इन तीन सालों के बाद अगर कोई भी वाद विवाद होगा, अगर कोई भी लिटिगेशन होगी, कोई भी प्रॉब्लम होगी, it will go to the high courts in the respective states. अब सवाल ये उठता है सर इसके फायदे क्या है? एक सिंपल सी चीज है, तीन साल बाद सरकार एक कंक्लूसिव प्रूफ ऑफ ओनरशिप दे रही है, यानी कि सरकार गारंटी दे रही है। अगर समझ लीजिए कोई लिटिगेशन निकल आई, किसी ने चैलेंज किया, तो सरकार उस व्यक्ति को कॉम्पेंसेशन दे देगी उधर से, only after it is proved that there is some sort of problem. यानी कि सरकार ने मुझे तीन साल बाद अगर मेरे नाम पे एक कंक्लूसिव टाइटल दी है कि सर्वे नंबर एक्स वाली जमीन आपके नाम पे है, कोई और व्यक्ति अगर उस पर चैलेंज करेगा तो अभी एक पार्टी मैं हूं, एक पार्टी सरकार है और एक पार्टी द अदर पर्सन है, तो सरकार will handle that other person. That's the simple logic of this conclusive land titling, यानी कि सरकार अभी गारंटर बनेगी। अब सवाल ये उठता है कि सर पहले वाला सिस्टम भी कॉम्प्लिकेटेड था, लेकिन इस वाले सिस्टम में मैंने आपको काफी चीजें एक्सप्लेन की, तीन सालों तक झंझट चलेगी, लेकिन तीन सालों बाद कंक्लूसिव टाइटल मिलेगा, कंक्लूसिव प्रूफ मिलेगा। तो इन सब चीजों का फायदा क्या होगा? देखिए इंडिया में अगर हम लोग फायदे की बात करें, it is going to benefit a lot. सबसे पहले तो लोअर लिटिगेशन होगी लैंड के ऊपर, क्योंकि अभी सरकार इन्वॉल्व है, सरकार गारंटर है। पहले तीन सालों में जो उन्होंने टीआरओ, एलडीआरओ, अपीलेट ट्राइब्यूनल्स की बात की, तीन सालों के बाद it is going to be really really easy. जो लिटिगेशन चलती है हमारे कोर्ट्स में वो कम हो जाएंगी। इनफैक्ट अगर हम लोग बात करें इंडिया में लिटिगेशन, लैंड लिटिगेशन बहुत ज्यादा है, almost two thirds of the cases are connected to land litigation, property litigation itself, तो ये कम हो जाएगा।
एवरेज जो टाइम ऑफ डिस्प्यूट रेजोल्यूशन है वो कम हो जाएगा, क्योंकि अगर सरकार अभी रोल में आ चुकी है, सरकार ने गारंटी दी है कि अगर कोई चैलेंज करेगा तो मैं उसको कंपेंसेट कर दूंगा, तो सरकार will resolve it very very easily. इसके अलावा अगर कोई इन्वेस्टर है तो इन्वेस्टर अभी डरेगा नहीं, इन्वेस्टर का सेंटिमेंट पॉजिटिव रहेगा कि इंडिया में लैंड मार्केट एक्टिवली डेवलप हो रहा है तो मैं आराम से इन्वेस्ट कर सकता हूं। और सबसे बड़ा फायदा यह होगा कि बेनामी ट्रांजैक्शंस ऑलमोस्ट एंड हो जाएंगे। बेनामी ट्रांजैक्शंस क्यों एंड हो जाएगा? क्योंकि सरकार अभी गारंटी दे रही है, कंक्लूसिव टाइटल दे रही है, राइट। सो सरकार के पास अभी सारे रिकॉर्ड है कि अगर सर्वे नंबर 10 की जमीन है वो किसके नाम पे, सरकार has a conclusive title because now it is the government which is giving the guarantee of the ownership of that particular land, right. And finally अगर लैंड कंक्लूसिव टाइटल्स होंगे तो इजी इंस्टीट्यूशनल क्रेडिट भी अवेलेबल हो जाएगा, स्पेशली रूरल एरिया में, स्पेशली फार्मर्स को एटसेट्रा, क्रेडिट इजीली अवेलेबल हो जाएगा, लोन इजीली अवेलेबल हो जाएगा। तो फायदे तो काफी ज्यादा है, लेकिन दिक्कतें भी उतनी ज्यादा ही है। ये जो मैंने आपको सॉल्यूशन बताया, ये जो मैंने आपको बिल बताया, क्या ये इतना आसान है? पहले तो 3 साल तक काफी मशक्कत करनी पड़ेगी सरकार को कि जो भी क्लेम्स आएंगे, काउंटर क्लेम्स आएंगे, उनको रिजॉल्व करना है क्विकली, और वो सब रिजॉल्व होने के बाद भी हाई कोर्ट में लिटिगेशन कुछ हद तक बढ़ सकती है। लेकिन it is not a very very easy job, क्योंकि अगर इंडिया में देखें land records have not been updated for decades, अभी दशकों हो चुके हैं स्पेशली रूरल एरियाज में लैंड रिकॉर्ड्स को अपडेट किए हुए। अभी भी बहुत से ऐसे लोग हैं, बहुत सी ऐसी जगह है इंडिया में जहां पे लैंड रिकॉर्ड्स करंट ओनर जो भी होंगे, ग्रैंड पेरेंट्स, दादा परदादा के नाम पे है और कोई प्रूफ नहीं है उनके वंशजों के पास कि उनकी इनहेरिटेंस है। तो ऐसे केस में क्या होगा? और ये मैंने आपको डिटेल्स दी है इंडिया की जो लैंड रिकॉर्ड्स मॉडर्नाइजेशन प्रोग्राम चल रहा है, और ये डिटेल्स है 2018 के। एंड I am quite sure कि पिछले 2 सालों में ज्यादा इंप्रूवमेंट कुछ नहीं हुए in terms of these numbers also. अगर हम लोग कंप्यूटराइजेशन ऑफ लैंड रिकॉर्ड्स की बात करें, कंप्यूटराइजेशन तो काफी अच्छे से चल रही है, लेकिन कंक्लूसिव लैंड रिकॉर्ड्स नहीं है, याद रखिएगा। It is just the computerization of land records. इसके अलावा म्यूटेशन कंप्यूटराइजेशन कितनी हुई है? लेस देन 50%। जो रिकॉर्ड ऑफ राइट होता है उसकी डिजिटल सिग्नेचर कितने प्रॉपर्टीज की हुई है? ओनली 28%। अगर आप स्पेशियल डेटा वेरिफिकेशन की बात करें, ओनली 40% हुआ है। नंबर ऑफ, नंबर ऑफ विलेजेस जहां पे सर्वे कंप्लीट हुआ है, रीसर्वे कंप्लीट हुआ है, केवल 10% के आसपास। और पूरे इंडिया में अगर सर्वे की बात करूं, 35% एरिया केवल सर्वे हुआ है, राइट। इस चीज से पता क्या चल रहा है कि अभी भी काफी ज्यादा दूर है हमारी मंजिल। सबसे पहले तो ये जो लैंड रिकॉर्ड मॉडर्नाइजेशन प्रोग्राम है ये कंप्लीट होना पड़ेगा, उसके बाद conclusive land titling will become very very easy. और हम लोग टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, we can not solely rely on satellite imagery here, right, क्योंकि विलेज लेवल सर्वे जब तक कंप्लीट नहीं होंगे तब तक रेजोल्यूशन जल्द से जल्द नहीं निकलेगा। और इसीलिए role of panchayats become very very important, empowerment of panchayat becomes very very important. Although it's a very very good step by NITI Aayog कि conclusive Land Titling ला रहे हैं, जहां पे अभी सरकार गारंटी देगी कंक्लूसिव ओनरशिप का टाइटल देगी इंडिविजुअल्स को, लेकिन इन सबको लाने में अभी भी समय बाकी है। और सबसे पहला हर्डल तो यह है कि राज्य सरकारें अपनी तरफ से इनपुट भी नहीं दे रहे। That is the first impediment here. Apart from that, there are so many problems which are ahead of the government. Hopefully government इन सब प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करेगी और जल्द से जल्द हम लोग देख पाएंगे conclusive land titling in India. That is it from my side on this part of discussion. Thank you for watching. जय हिंद।